इससे पूर्व कि वो असुर सेना जीवित होकर सर्वत्र विनाश करें आपको उन त्रिपुरा सुर का वद्ध करना ही होगा पिता श्री जिनके मुख पर सदा मेरा ही नाम रहता है अपने उन अनन्य भक्तों पर मैं अपने अस्तर कैसे उठा पाऊंगा गनेश पंच भूत और त्रिपुर तत्मों से बनी असुर सेना अब दयार है इसमें प्राण भूके जाने के लिए यग्य की अगनी को और शक्ती देनी होगी किन्तो इसके लिए मुझे और हवन सामगरी और गृत की अवश्यक्ता होगी शिग्रे जाओ लेकर आओ ये सामगरी हमने यदि यग्य में बाधा डाली तो गुरु शुक्राचारी का ध्यान अक्रिष्ट होगा और वो उस विद्न को दूर करने का कोई उपाय सोच लेंगे किन्तु हम उसके पूर्णोने में विलंब तो अवश्य उत्पन करवा सकते हैं ये हमें सेवकों के वाँ पहुचने से पूर्वी उस स्थान पर पहुचना होगा जहां हवन सामगरी और गृत का भंडार है चलिए मुशक जी जिस और वो सेवक जा रहे हैं भंडार करे भी अवश्य उसी होरोगा ओम नमो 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 स्वाहाँ ओम नमो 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 स्वाहाँ तो सुरंग में है हवन सामगरी मुझे ततकाल कोई उपाई करना होगा ताकि असूर सैनिक वहां तक पहुंच ही ना सके हाँ यह उपाय तो अच्छा है सुन्जी है वहां आडता है explained हुईका बचलनग करना हुईक्क विअ हई k coz вами है करता है भूए और्म है वहार वा थैवा ना ममी तववा क्या दो सबस्सकी वहां करना है वहुत अच्य है प्रभू देखा मुशक जी अब हमें जो करना है उसके लिए थोड़ा समय मिल गया हां प्रभू मुशक जी शीक्र चलिए भंडार के भीतर प्रभू यहां हवन सामगरी और गृत्तो इतनी अधीक मात्रा में है हां जितना बड़ा शड्यंत्र तैयारी भी उतनी ही विशाल है किन्तु अब समय आ गया है विग्न करता की रूप में विग्न डालने का मुशक जी वे असुर सीवक यहां पहुंचें उसके पूर्व इस सामगरी और गृत को समाप्त करना होगा हमें मुशक जी आप सामगरी नश्ट कीजिए मैं गृत का उपाई करता हूँ आहां प्रभू आरंब करते हैं भवन की ये जो शुक्राचार आयोजित जिससे हो देव नश्ट जग का हो आहित विखन करता की भूमिका गजानन निभाए सामगरी यग्य की सबमूस संग खान जैदरेश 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 देवा मता जाती पारवधी तिका आहा देवा शीकृता करो गुरुदे प्रतिक्षा कर रहे हैं शीकृत चलो हाँ हा मुशक जी सारी सामगरी रेश्ट कर दीजिए असुरों के गुरु शुक्राचारियों को प्रतिक्षा कराना उचित नहीं है आगे बढ़ो शीकृता कीजिये मुशक जी असुर सेवक किसी भी खण यहां पहुंच जाएंगे यह क्या हो गया सारी सामगरी और धित कहां लुपत हो गये गुरु शुक्राचारिया को ज्याद हुआ तो उनका क्रोध हमें बास में कर देगा किन्दू किस ने किया यह दुश साहस गया कहां यह तो अच्छा हुआ प्रभू यहां उन सेवकों ने मंडार में प्रवेश्ट किया और वहां हम निकल गये अब तो वह इसी विचार में होंगे कि सामगरी और घृत को किस ने नश्ट किया हां मुशक जी तो आईए मुशक जी हम असुरों के इस अधर्म कार्य में थोड़ा और विग्नूत्पन्न कर देते हैं प्रभू क्यों नहीं अब ये कवच गुफा में समाहित होने वाले तत्वों की शक्तियों को रोकेगी आगे बढ़िये मुशक जी शी गनेशा शी गनेशा शी गनेशा गुफितना हर्ता शी गनेशा अधीत होता है प्रभू जी शी गनेश अपने प्रयास में सफल हुए हमारी घुरजा लोट रही है हां दीवराज प्रवाह क्षिल क्यों पड़ गया प्रदीत होता है कि कोई मेरे कारे में विग्ण डालने का प्रियत्म कर रहा है अन्य था अन्य था मेरे कारे की कतिकम कैसे हो रही है प्रिंब्रम प्रिंद्रम स्वाहा नहीं हवन सामक्री समाप्त नहीं हो सकती मैंने अपने सवकों को सामक्री और ख्रित लाने के लिए बेजा था इतना विलंद क्यों कर रहे हैं वो अभी तक सभी स्तंबित है मैं पुना अपने स्थान पर बैठ जाता हूं और इंकर स्तंभन तोड़ता हूं क्या हुआ आप रुक जों गए लड़ों खिलाए ना जी महादेव पुत्र मैं वोई करने का प्रैत्न कर रहा था आप बस परियाप्त है क्या प्रभू हम तो आपको लड़ों खिलाई ना सके आपका तो एक ही लड़ों में उदर भर गया इसका कारण भी आप कुछी समय में जान जाएंगे जब आपको ग्यात होगा कि आज कितने घृत का पान किया है मैंने रुकिए आप दोनों अपने हिर्दे को छोटा मत कीजिए जो लड़ू तारकाक्ष्री ने मुझे खिलाया वो आप सब की इतने श्रद्धा और भक्ती से पून था कि उसी से मेरा उतर भर गया कि आप इन शेश लड़ूं को ट्रिप्पूर में प्रसाद की रूप में बटवा दीजिएगा जैसी आपकी आज यतों कि अब आप मुझे अनुमति देजिए इसनी शीन सा तो भी क्या है आपकी सेवा का हमें थोड़ा और अफसर दीजिए वो अफसर शीग्र प्राप्त होगा आपको किन्तु अभी तो मुझे जाकर पिता श्री को आपकी भक्ती और सेवा से अफगत कराना चाहिए आपका बहुत-बहुत भन्यवाद कि आपके माधिम से हमारी प्राप्ता स्वें माधिव तक बहुत जाएगी हमें अपने सानिर्जिक का सौफा के प्रदान करने के लिए शचचच नमन प्रभू कि आपके मारे पुत्र का अचानक यहां पर आगमन और उतनी ही शीवरता से प्रस्थान क्यों संभव है भ्राताओं ये उन दुष्ट दियोताओं का कोई छल हो भ्राता स्रे कहीं यहां आकर हमारा उद्देश्य तो ग्यात नहीं कर लिया महादेव पुत्र ने तुम दोनों शीकर जाओ जाकर देखो क्या अचारे शुक्रचारे का कार इस उचाणों रूपे चल रहा है नहीं अब हमारे वास्तविक प्रयोजन में और विलम नहीं होना चाहिए बहुत प्रणीक्षा किये इस दिवस की अब और नहीं अब और नहीं प्रणाम पिताश्री प्रणाम मा पिताश्री त्रिपूर में आपके भक्तों से मेरी भेंट हुई और और मुझे विश्वास है कि तुमने वहां कुछ भी अनुचित नहीं पाया पिताश्री को केवल बोल कर नहीं किसी अन्य प्रकार से समझाना होगा कि त्रिपूरा सुर्गी वास्तिविक्ता क्या है और वहां क्या चल रहा है किन्तू कैसे हम्म मिल गई युक्ति अवश्य पिताश्री आपका विश्वास उचित है अनुचित का तो लेश मात्र भी नहीं था वहां किन्तू मैं आपको कुछ और भी दिखाना चाहता हूं पिताश्री, मा, मेरे साथ आईए ना मा देखिए ना कितना कुम है कितना सुन्दर स्वर है इस कोयल का हां मा किन्तू अपने मदूर्ण सबका मन मुहने वाली इस कोयल के पंजे पर भी एक दिश्टी डाल कर देखिए कभी कभी कोमलता के पीछ अपनी कुरूरता चिपाने वाले अपने उपर पवित्रता और धार्मिकता का धोंग रस्ते हैं मेठी वानी बोलते हैं किन्तू उनके भीतर कुपीलता चिपी होती है हमें कोयल के निकट लाने कर तुम्हारा आशय मैं समझ क्या भूत्र कि इस कोयल के समान तृपुरा सुर भी तोहरा चरित रखते हैं हां पिताश्री तृपुरा सुर आपकी भक्ति अवश्य करते हैं कितू उनकी भक्ति के पीछे ईश्वर के प्रति समर्पन का भाव नहीं अपितु ईश्वर से निरंतर कुछ प्रापति की लालसा है पिताश्री वो दिवस रात्री आपकी पूजा करते हैं जिससे आप उनका वद ना करें ब्रह्मदेव को तपस्या से प्रसंड कर उन्होंने त्रिपूर वर्दान में मांगा जहां देवता भी अनुमती के बिना प्रवेश ना कर सकें जिसका लाब उठाकर वो वहां देवताओं महाभूतों और त्रिपूर के अंशों से ऐसी अपराजय सेना उत्पन्न कर रहे हैं जिसे तब तक नश्ट नहीं किया जा सकता जब तक त्रिपूर का विनाश ना हो गनेश उचित कह रहा है हा मा गुरु शुक्राचारी की निद्रानी में उन्होंने त्रिलोग पर असुरों का अधिपत्य स्थापित करने का कुछ चक्र रचा है इससे पूर्व कि वो असुर सेना जीवित होकर सर्वत्र विनाश करें आपको उन्त्रिपूराशुर का वद करना ही होगा पिताश्री मुझे दिखाई दे रहा है त्रिपूर का नाश करने के लिए जो अनेवारे स्थिती है वो अभी उत्पन हो रही है स्वामी यदि अभी आपने विलम किया तो अगले सहस्त्र वर्षों तक त्रिपूर का नाश असंभव है सहस्त्र वर्षों तक असंभव हो जाएगा वो क्यों माँ पुत्र जब ब्रह्मदेव ने त्रिपूरा सुरू को सहच्ता से वर्दान दे दिया तो उन्होंने ब्रह्मदेव से कुछ और भी मांगा प्रभू मेरे भ्राताओं के इच्छा अनुसार हमें त्रिपूर का वर्दान देने की क्रपा कर आपने हमें क्रतार्थ किया किन्तु मैं अभी भी संतुष्ट नहीं हूं मेरी एक इच्छा अभिशेशे उसे भी पूर्ण करने की क्रपाग है कहो वत्स कमलाक्षे क्या चाहते हो तो प्रभू मेरे भ्राता के इच्छा अनुसार मात्र महादेव ही त्रिपूर का नाश कर सकते हैं किन्तु तब ही तब सहस्त्र वर्षों में हमारे त्रिपूर के तीनों पूर एक सिधी रेखा में स्थीर हो और जब शिवजी अपने एक ही बान हमारे तीनों पूरों पर प्रहार करें जो बान बान ना हो और वो बान उस धनुश से चले जो धनुश धनुश ना हो और महादेव ऐसा उस रत पर आरूड होकर करें जो रत रत ही ना हो प्रभू मात्रेशी अवस्थान त्रिपूर और हमारा विनाश संभव कथास्तू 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 अर्थात यहीं उच्छी तफसर है उनके विनाश का अन्यथा त्रिलोग पर उनका अधिपत्य स्थापित हो जाएगा और सरवत्र अधर्म का अंधिकार छाएगा जिनके मुख पर सदा मेरा ही नाम रहता है अपने उन अनन्य भक्तों पर मैं अपने अस्तर कैसे उठा पाऊंगा गनेश किन्तु आपके वो भक्त तो संपूर्ण संसार का अहित करने की यूजना बना रहे है पिता श्री आपकी प्रती उनकी भक्ती ढाल बन कर उनकी लक्षा कर रही है किन्तू उनकी भक्ते की ढाल इतनी भी बलवान नहीं है पिताशी पुत्र तुम्हें जो भी उपाय करना है शीघ्र करना होगा क्योकि त्रपुर अब एक सीधी रेखा में शीघ्र आने वाले हैं और जितनी शीघ्र वो उस रेखा में आएंगे उतनी ही शीख्र उस रेखा से बाहर भी चले जाएंगे तुम्हारे पास कुछे पहर का समय है मा मुझे ग्यात है, समय कम है धर्म परायन जनों का विगन हरता हो तो अधर्मियों और पापियों का विगन करता भी तो हो कोई अनिश्ट नहीं होने दूँगा मैं किन्टो उसके लिए मुझे मामा जी की सहायता चाहिए होगी ये कैसा विगन है? अकस्मात ये अवरोध कैसे उपन हुआ? नहीं, मैं अपनी असुर सेना का निर्मान करके ही रहूँगा और इसके लिए मैं अपनी समस्त आसुरी शक्तियों का आवाहन कर इस कारे को पूर्ण और सफल करूंगा ये क्या, हमारी, हमारी उर्जया पूना क्षी नोरी, अर्था, शक्तियों डविन्टला नहीं हाँ, इंदर देव स्वाह अपनी रग की आहूती देकर भी इस यग्य की अग्णी को बढ़ाने की आवशक्ता होती तो वो भी करता मैं गेंतु अपनी असुर सेना और इस यग्य पर आज कदा भी नहीं आने देता त्रेपुर की एक रखा में आने के पूर्व इस असुर सेना को जीविक करूँगा फिर त्रेपुर का कोई विनाश नहीं कर सकेगा हर हर महादेव हमें शीक्री त्रेपुर असुर को रोकना होगा इसे पूर्व की त्रेपुर सीधी रेखा में आकर सर्वत्र विनाश का कारण बने बाहरी आवरण को देखकर भीतर की सच्चाई को ग्यात नहीं किया जा सकता तिको आवरण के भीतर छुपी सच्चाई को जानने का प्रयास करना चाहिए गनेश बन रहा है विग्ण करता देवताओं पर असुरों का अधिपत्त स्थापित करने की हमारी गुप्त योज नाज्यात है उसे पिताश्री अब शीग्र सत्य आपके समक्ष आ जाएगा जब त्रपुरासुर द्वारा आपकी जूटी भक्ती समाप्त होगी इस हफ्ते देखिए त्रपुरासुर के संकट से सभी देवों को कैसे मुक्त कराया श्री गनेश ने